नए साल में ले नया प्रण, महिलाएं घर बैठे कैसे करें जोब, 2022 के लिए जानिये खास टेप्स आज के युग को अर्थ युग कहते हैं, इस युग में हमेशा आमदनी अठनी और खर्चा रुपईया जैसी हालत प्रते एक व्यक्ति के समक्ष बनी रहती है इसके लिए पूरा परिवार समस्याओं से जूचता रहता है, वैसे भी पिछले दो सालों से कोरोना महामारी ने पूरे विश्व में ऐसी तपाही मचाई है कि प्रते एक व्यक्ति को एक-एक पैसे का इंतिजाम करने के लिए एड़ी चोटी का जोड लगाना पड़ रहा है इस समस्या का एक समाधान सामने आया है, यदि आपके घर में महिलाओं के पास समय है और उनमें कोई हुनर है तो वो घर बैठे जौब करके कुछ कमाई कर सकती है और अपने परिवार को खुशाल बना सकती है ज्यादा पढ़ी लिकी हो, ट्रेंड हो, अनुभवी हो, या कम पढ़ी लिकी हो, बिना पढ़ी लिकी हो, सभी को घर बैठे जौब मिल सकता है घरेलों कामकाच में दक्ष महिलाएं भी अपनी मेहनत से घर परिवार को चमका सकती है महिलाओं को ग्रेह लक्षमी इसलिए तो कहा गया है महिलाओं को ग्रेह लक्षमी भी कहा जाता है ये सत्य है कि यदि कोई महिला चाहे, तो वो अवश्य ही ग्रेह लक्षमी बन सकती है आज भी घर से जौब करके अपने परिवार को खुशाल तो बना ही सकती है साथ ही वो आत्मे निर्भर भी बन सकती है अब सवाल ये उठता है कि महिलाएं घर बैठे जॉब कैसे कर सकती है महिलाएं घर बैठे कौन-कौन से जॉब कर सकती है इन सारे सवालों की जवाब आज आपको यहां मिलने वाले हैं जानिए घर बैठे ही कौन-कौन से जॉब मिल सकते हैं महिलाओं को आईए सबसे पहले तो हम ये सोचें कि महिलाओं घर से ही कौन-कौन से जॉब कर सकती है महिलाओं घर से ओनलाइन ओफलाइन दोनों तरह के काम कर सकती है अधिक पढ़ीलिकी महिलाओं के लिए ओनलाइन काम की कोई कमी नहीं है और आमधनी भी अच्छी होती है काम पढ़ीलिकी महिलाओं के लिए भी काम की कमी तो नहीं रहाती लेकिन उनकी आमधनी उनके पढ़ाई लिखाई और योके तक एनुसार ही हो पाती है इसके अलावा घरेलु कामकाश में अनुभावी अनपर महिलाई भी घर पैटकर काम करके आमदनी कर सकती हैं आये देखते हैं महिलाओं के लिए आनलाईन जॉब्स कौन से हैं आनलाईन टीचिंग जॉब्स में अपार संभाव नाए है यदि आप किसी खास विशे की expert है तो आपको online coaching, tuition और अपने विशे की expert dry आदी की job घर बैठे मिन सकती है इससे काफी अच्छी आमदर नहीं हो सकती है आप पढ़ाई लिखाई के अलावा, सिलाई, कढ़ाई, योगा, संगीत, fitness, fashion आदी के बारे में भी लोगों को tips देखर अच्छी कमाई कर सकती है Graphic designing यदि आपको graphic designing आती है तो आप publication से जोड़कर किताबों की designing कर सकती है इसके अलावा magazines, समाचार पत्रों, banner, poster, flags आदेगे design करके अच्छी खासी कमाई कर सकती है Fashion designing यदि आपको fashion designing में विशेशा किता हासल है तो अनेक company आपकी तलाश में है आप इस खशेतर में घर से ही काम करके अपनी परिबार की हर जरूरत को पूरा कर सकती है Freelancing यदि आप जागरूप महिला है और आपका सामाने ग्यान अच्छा है और रोज-रोज की घटनाओं से अपडेट रहती है तो आप किसी भी विशे का विशलेशन कर सकती है आप freelancing का काम कर सकती है एक बार आपके लेक मशूर हो जाए तो आपको काम मिलना असान हो जाएगा Digital Marketing यदि आप अपनी बातों से आकर्शत कर सकती है आप सामने वाले को अपनी किसी product के बारे में अच्छी तरह से समझा सकती है तो आपको उन companyों में अच्छी job घर बैठे ही मिल सकती है यूट्यूबर्स अपने वीडियो के लिए content लिखवाते हैं वेबसाइट वाले अपने लिए लेक लिखवाते हैं अख़वारों, magazineों और publications में इस तरह के content लिखवाए जाते हैं यहां से आपको बहुत अच्छे वेतन और प्रतिलेक अच्छे पैसे मिल जाते हैं आप किसी company की social media का management अपने घर से देख कर भी अच्छे खासे पैसे कमा सकती हैं इसके लिए आपको social media से जुड़े प्रतिक काम आने जाए हैं इसके लावा data entry, blogging, YouTube पर वीडियो बनाना, affiliating marketing, online survey, mini marriage bureau, call center, representative जैसी job भी महलाओ के लिए अच्छी कमाई बाली होती हैं कम पढ़ी लिखी महलाओ के लिए भी हैं ये jobs ये तो बात हुई पढ़ी लिखी और अनुभवी महलाओ की आप बात करते हैं कम पढ़ी लिखी या बिना पढ़ी लिखी महलाओ के लिए घर बैठे job की आप शहर, गाउ, कसबे, महानगर या मेट्रो सिटी में कहीं भी रहती हैं आप किसी कारण और परिस्तिती वस्च पढ़ाई लिखाई नहीं कर पाई हैं तो कोई बात नहीं आप अपने घर में रहकर अपना और अपने परिवार के लोगों का पेट पालने का काम तो करती ही हूँगी कहने का मतलब ये है कि आपको रसोई का काम तो आता ही होगा यदि वही काम आपको पैसे कमाने के लिए करना पड़े तो इसमें कोई परिशानी वारी बात नहीं है कोर्ष सीख कर घर से बढ़ा सकती है आमदनी इसके अलावा बिना पड़ेली की महिलाओं वे यदि कुछ सीखने के इच्छा हो और कोई काम सीख कर पैसा कमाने के इच्छा हो तो ये आपके लिए बहुत अच्छी बात है आपसे लाई, कढ़ाई, बुनाई, कोकिंग, सोप मेकिंग, बेकिंग, पापड मेकिंग, अचार मेकिंग, पैकिंग अधिका काम सीख कर अच्छी खासे कमाई कर सकती है अधिकांच घरेलू महिलाओं को पापड, अचार और खाना बनाना तो आताई है अनेक कमपनिया अपने लिए बड़े बैमाने पर इस तरह का काम करवाती है इसके लिए उन्हें घरेलू महिलाओं की आविशक्ता होती है इस तरह से कम पढ़ी लिखिया और बिना पढ़ी लिखी घरेलू महिलाओं को भी जॉब मिल सकता है जो अच्छी आमदनी प्राप्त करके अपने परिवार को खुशाल बना सकती है महिलाओं कैसे तलाशे वर्प फ्रॉम हो इसके बाद इस बाद को लेकर जियासा सबसे अधेक उत्पन होती है कि आप घर बैठे जॉब मिल कैसे सकते हैं क्या किया जाए कि जॉब मिले इसमें पढ़ी लिकी महिलाओं और सोशल मीडिया पर आक्टिव रहने वाली महिलाओं और लड़कियों को बताने की आवशक्ता नहीं है इस तरह से करें कंपनियों की तलाश आज के ऑनलाइन युग में हर व्यक्ति के हाथ में एंड्रोइट फोन और इंटरनेट होता है आप उससे दुनिया भर में अपनी जरूरत की हर चीज की तलाश कर सकते हैं इसी तरह आप गूगल पर सर्च करके अपनी मन पसंद और अपनी योगिता और ख्षमता वाली आनलाइन जॉब भी आसानी से खोट सकती हैं अपना इमेल बनाएं, फेस्बुक पर अकाउंट बनाएं, इसके लिए सबसे पहले आप अपना प्रोफाइल बनाकर फेस्बुक में डालें इसके साथ ही आप एक अच्छा लिज्यू में यानि की बायो डेटा बनाकर भी इंटरनेट पर इमेल के माधम से डाल दें आप जोब अपनी मनपसंद की जॉब के लिए जॉब देने वाली कंपनियों की वेबसाइट पर अपलाई करेंगी तो वहाँ से आपको रोजाना ही नई नई नोटिकेशन यानि की सूचना इफ्राप्त होती रहेंगी यहाँ आप फोन करके अपनी पसंद की जॉब पा सकती हैं इस मामले में थोड़ी साबधानी बरतनी होगी आपको कंपनियों के कुंडली खंगालनी होगी ये देखना होगा कि उनका बैक्ग्राउंड कैसा है इनके काम और पेमेंट की शर्तें सही हैं या फिर नहीं कहीं आप धोके बाज और ठक कंपनी के जालबे तो नहीं फस रहें जिसके बाद में आपको किसी तरह की परिशानी का सामना करना पड़े इस काम से मिलेगी मदद इसके अलावा आपको अपने परिचितों, मित्रों, रिष्टिदारों की मदद से उन ग्रूप्स में शामल हो जाना चाहिए जहां पर आपकी मन पसंद की जॉब से जुड़े लोगों की संख्या आधेको इससे आपको अच्छी जॉब तलाशने में काफी आसानी होगी कम पढ़ी लिकी महिलाओं को करना होगा ये काम कम पढ़ी लिकी अब बिना पढ़ी लिकी महिलाओं के लिए जॉब तलाशना थोड़ा मुश्किल होता है लेकिन नामुम्किन नहीं ऐसी महिलाओं को थोड़ी बहुत सोशल अक्टिविटी करनी होती है इस तरह से करें शुरुवात इस तरह की महिलाओं अचार, पापड, बेकरी प्रोड़क, चॉकलेट, केक, पेस्ट्री, नमकीन, भुजिया और अन्य खाने पीने का सामान थोड़ा-थोड़ा बनाएं और अपने रिश्देदारों, मित्रों, पडोसियों को टेस्ट के लिए दें साथियों ने ये बताएं कि वो ये सामान विक्री के लिए तयार कर रही हैं इसका जितना अधिक प्रचार होगा, उतना ही उन्हें फायदा मिलेगा ये हैं कुछ लाबकारी टिप्स इसके अलावा ये कम पढ़ीली की महिला यदि सोशल मीडिया पर आक्टिव हो सके तो वहां पर भी इस तरह की जानकारी दें या ऐसे ग्रॉप से जुड़ जाएं जहां पर इस तरह का व्यापार होता हूँ इससे इस तरह के उद्योग से जुड़ी कंपनिया इन महिलाओं को घर पर ही अपना काम करा सकती है कितने तक ही हो सकती है कमाई अब सवाल के भी उठता है कि घर पर मिलने वाली इस तरहे की जॉब से महिलाओं को प्रतिमा कितनी कमाई हो सकती है ये बात महिलाओं के स्किल पर निर्फर करती है पढ़ी लिकी महिलाओं की तीचिंग, पैशन डिजाइनिंग, ग्राफिक डिजाइनिंग, डिजिटल मार्केटिंग जैसी जॉब करने वाली महिलाओं को अच्छी खासी सैल्वी मिल सकती है वही डेटा एंट्री, टाइपिंग वर्ग, ब्लॉगिंग, टेली कॉलर जैसे जॉब के लिए भी आपको ठीक ठाकवेतन मिल सकता है ओफलाइन काम करने वाली कम पढ़ीली की महिलाओं को महनत और हुनर के आधार पर आए हो सकती है कुछ खास बाते गैर-बैठे जॉब में महिलाओं को कुछ खास बातों का ध्यान रखना होगा तब ही उनके काम की तारीफ होगी और उनको जॉब के चांस अधिक मिल पाएंगे काम मिलने पर उस काम को सही समय पर सही तरीखे से किया जाना चाहिए किसी भी काम को मना नहीं करना चाहिए, उसके लिए चाहिए जितनी महनद करनी हो किसी भी तरह के समस्या आने पर कमपनी के जिमेदार व्यक्ति को ततकाल सूचित करना चाहिए ताकि कमपनी के अधिकारी, काम ना होने की जिमेदारी आप पर ना थूप सके काम साफ सुत्रा और अच्छी कॉलिटी का होना चाहिए इससे आपकी मार्केट में गुडविल बनेगी काम करने से पहले ही अपना वेतन या काम के बदले में पैसे की भाग को बिना किसी संकोच के तैह कर लेना चाहिए वो सके तो ये बातें लिखित रूप में होनी चाहिए ताकि भावेश में किसी प्रकार की गर्बड़ी होने पर सुबोत के दौर पर दिखाया जा सके क्या नहीं करना चाहिए कभी भी काम करने में लापरवाही नहीं करनी चाहिए कम्पनी से i call को receive करने में देड नहीं करनी चाहिए कॉल का जवाब बहुत सोत समझ कर कम शब्दों में मध्यमस्वर में देना चाहिए कम्पनी के अधिकारी से बात करते समय उसको पूरा सम्मान देना चाहिए किसी दरे के विवाद से हमेशा बचना चाहिए तो ये थे कुछ टिप्स और ट्रेक्स जिनको अपना कर आप घर बैठ अच्छी कमाई कर सकते हैं तो कैसा लगा आपको ये वीडियो हमें कॉमेंट करके जरूर बताएगा ओकी क्रेडिट बिजनेस ओके है